अगर आप भी मेरी तरह सिंपल पनीर खा खा के बोर हो गए हैं तो आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा इजी palak paneer की रेसिपी लेकर आ गई हूँ। तो स्वागत है आप सभी का SWATI KI DESI RASOI में। आज मैं आपको बहुत ही ज़्यादा इजी palak paneer की रेसिपी बनाना सिखाऊंगी और बिल्कुल ही ज़्यादा मतलब इस तरीके की बताऊंगी आपको कि जो टेस्ट आएगा ना, आप जो घर में बनाओगे बिल्कुल ही ज़्यादा होटल जैसा आएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिएगा फिर देर किस बात की, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो palak paneer बनाने के लिए मैंने ये एक किलो पालक लिया है। हम इसे पहले उबालेंगे। तो देखिएगा उबालने के लिए मैंने कुकर का इस्तेमाल किया है। तो पहले मैंने कुकर के अंदर दो गिलास पानी ऐड कर दिया है। तो आप पालक के अनुसार ही इसके अंदर पानी ऐड करें। तो चलिएगा अब पानी को जो है उबाला आने तक उबाल पका लेते हैं अच्छी तरीके से। तो पानी जो है अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। अब हमने जो पालक जो है अच्छी तरीके से धोकर रखा है, एक किलो पालक, अब हम कुकर के अंदर उस सबको डाल देंगे और इसको बस एक विसल आने तक ही हमें इसको पकाना है। मतलब जब जब तक एक सीटी नहीं आ जाती है तभी तक हमको इसको उबालना है, ज़्यादा हमें इसे उबालना नहीं है। तो चलिएगा अब मैं इसी तरीके से सारा पालक डाल देती हूँ इसके अंदर। तो देखिएगा मैंने इसके अंदर जो है चार से पाँच जो है हरी मिर्च डाली है। आप चाहें तो हरी मिर्च को आप छौंकने में भी डाल सकते हैं, पर इस टाइम पे डालेंगे तो जो है बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से स्वाद आता है इसके अंदर। तो चलिए एक विसल आने तक इसको पका लिया है मैंने। तो देखिएगा कितना ही ज़्यादा अच्छे तरीके से जो है ये पक चुका है पालक। तो चलिएगा अब मैं इसको स्टेनर से निकाल कर एक भगोने में कर लेती हूँ। तो मैं आज आपको ना एक ट्रिक बताऊँगी जो होटल वाले होते हैं ना वो अपनाते हैं। तो बिल्कुल वीडियो के एंड तक बने रहिएगा कि वो क्या ट्रिक है जानने के लिए। तो देखिएगा मैंने सारे पालक को जो है भगोने के अंदर निकाल लिया है। अब मैं फ्रिज का बिल्कुल चिल्ड पानी लूँगी। आप चाहें तो इसमें बिल्कुल बर्फ़ का पानी डाल सकते हैं। बिल्कुल चिल्ड पानी हम इसके अंदर इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि इसका जो कलर होता है ना वो नॉर्मली ना मतलब हल्का पड़ जाता है और ठंडा ठंडा पानी से क्या है एकदम से इसे झटका लगेगा और जो इसका कलर है वो वही का वही बरकरार रहेगा। तो इसलिए हम इसके अंदर ठंडा पानी डालते हैं। बिल्कुल गर्म पानी से निकालने के बाद हम इसे डायरेक्टली मैं इसको ठंडा पानी के अंदर आप भी डालना तो बिल्कुल इसका जो कलर है ना बिल्कुल भी नहीं बदलेगा। आप बिल्कुल वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और देखिएगा लास्ट में बिल्कुल ही मतलब मैंने इसमें कोई कलर का यूज़ नहीं किया है। जो इसका नेचुरली कलर है ग्रीन कलर, बिल्कुल इसका नेचुरल कलर वही आया है। और इसका नेचुरल कलर रहा कैसे है क्योंकि मैंने इसको बिल्कुल ठंडे ठंडे पानी के अंदर डाल दिया था, इसी वजह से इसका कलर जो है बिल्कुल ही ज़्यादा ग्रीन आया है। तो देखिएगा मैंने इसको पीस के अच्छी तरीके से इसका फाइन पेस्ट बना लिया है और आपको भी बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से इसको पी-, पीसना है, इसमें बिल्कुल भी मतलब सुत्ते नहीं होने चाहिए। तो चलिएगा मैंने एक कढ़ाई ले ली है जिसमें मैं आधा कप तेल का यूज़ कर रही हूँ। आपके पास घी या बटर है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास तेल था तो मैंने सिर्फ तेल का यूज़ किया है।
तो चलिएगा इसमें कुछ मसाले डाल लेते हैं। तो देखिएगा मैंने इसके अंदर आधा चम्मच जीरा ऐड किया है, कुछ मैंने इसके अंदर खड़े मसाले ऐड किए हैं। एक मैंने बड़ी इलायची, चार से पाँच लौंगे, चार से पाँच काली मिर्च, दो से तीन डंडियाँ मैंने इसके अंदर दालचीनी की और एक से दो फूल मैंने इसके अंदर जावित्री के ऐड किए हैं। तो चलिएगा इसको अच्छी तरीके से हम भून लेते हैं और खड़े मसालों से इसके अंदर बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ये मैंने जो एक जो पूरी पुत्ती होती है लहसुन की, मैंने वो छोटी छोटी काट के रखी है, बिल्कुल फाइन पेस्ट, फाइन मतलब बहुत छोटा छोटा काटा है। आपके पास चॉपर हो तो आप उससे भी काट सकते हैं। तो चलिएगा इसको बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक हमने भून लिया है। तो देखिएगा मैंने ये दो से तीन बड़ी प्याज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा फाइन चॉप करके रखी हैं। मैंने इसको चॉपर में ही मतलब प्याज को काटा है। तो चलिएगा इसको भी बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक हम अच्छी तरीके से भून लेते हैं। जब तक ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है तब तक हमें इसको अच्छी तरीके से भून लेना है। तो चलिएगा मैं अच्छी तरीके से चलाते चलाते प्याज को जो इक्वली भून लूँगी, मतलब बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक। तो चलिए कुछ सूखे मसाले डाल देते हैं। आधा चम्मच मैंने इसके अंदर हल्दी डाल दी है, आधा चम्मच मैंने इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। थोड़ा हम इसके अंदर धनिया पाउडर डालेंगे। तो मैंने इसके अंदर तीन चम्मच जो है धनिया पाउडर ऐड किया है। तो चलिएगा मैं इसको अच्छी तरीके से मिला देती हूँ। जब तक मसाले के अंदर से खुशबू नहीं आती है तब तक हम इसको मिलाना है। चलिएगा हाजमे के लिए मैंने इसके अंदर हींग ऐड की है दो से तीन पिंच। तो ये मैंने चार टमाटर हैं जिसको मैंने बिल्कुल फाइन चॉप करके रखा है, छोटा छोटा काटा है मैंने इसको। आप चाहे तो काट भी सकते हैं, आप चाहें तो इसकी प्यूरी बना के मतलब इसको इसको पीस के भी आप इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं, पर ऐसे ज़्यादा टेस्ट आता है इसके अंदर। तो चलिएगा अब इन सारे मसालों को अच्छी तरीके से भून लेते हैं जब तक कि मसाला और ये जो टमाटर और प्याज हैं बिल्कुल अलग अलग नहीं हो जाते हैं और मसाला एकदम से पक नहीं जाता है, गल नहीं जाता है। तो चलिएगा मैं लिड ढक के अच्छी तरीके से इसको पका लूँगी। तो चलिएगा लिड लिड उखाड़ के देख लेते हैं चार से पाँच मिनट के बाद कि मसाला जो है अच्छी तरीके से तेल छोड़ दिया है टमाटर और प्याज ने और अच्छी तरीके से गल चुके हैं टमाटर। तो चलिएगा इसी तरीके से मैं इसको चला चला के थोड़ा सा और पका लूँगी। तो आप आपको इस बात का बहुत से ध्यान रखना है कि मसाला आपको अच्छी तरीके से पकाना है। तो चलिएगा मैंने ये जो पालक पीस के रखा है अब मैंने इसके अंदर ये ऐड कर दिया है। तो पालक को मैंने बहुत ही फाइन मतलब बहुत ज़्यादा पतला पतला पीसा है, मतलब बिल्कुल भी इसके अंदर सुत्ते नहीं है ना ही कुछ और है। तो मैंने इसको अच्छी तरीके से पीसा है। थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, उसी मैंने बाउल में डालकर पानी ऐड कर दिया है थोड़ा सा। आप अपने अनुसार इसके अंदर पानी कर सकते हैं, पर पालक में थोड़ा कम ही पानी रखें क्योंकि palak paneer मतलब पतला पतला अच्छा नहीं लगता है, थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा ही अच्छा लगता है। तो चलिएगा मैं इसको अच्छी तरीके से चला दूँगी palak paneer को। अब लिड ढक के हम इसको सात से आठ मिनट के लिए अच्छी तरीके से पका लेंगे जब तक कि पालक अच्छी तरीके से पक नहीं जाता है। तो देखिएगा मैंने इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है थोड़ा सा, मैं स्टार्टिंग में डालना भूल गई थी, तो डेढ़ चम्मच मैंने इसके अंदर नमक ऐड किया है। आप अपने स्वाद अनुसार इसके अंदर नमक ऐड कर सकते हैं। तो चलिएगा नमक डाल के अच्छी तरीके से हम मसाले को चला देंगे।
ताकि नमक जो है पूरे मसाले, पूरे इसके अंदर, पालक के अंदर अच्छी तरीके से मिल जाए। तो चलिएगा लेट ढक के पाँच से सात मिनट के लिए और पका लेते हैं। तो देखिएगा पालक जो है अच्छी तरीके से पक चुका है। अब हमने कुछ पनीर काट के रखा है मतलब मैंने एक किलो पालक लिया है तो मैंने इसके अंदर आधा किलो पनीर लिया है, पनीर का यूज़ किया है, जिसको मैंने अपने मन मुताबिक मतलब मैंने इसके पीस कर लिए हैं। आप चाहें तो इसके अंदर बड़े पीस, छोटे पीस अपने अनुसार इसके अंदर ऐड कर सकते काट कर। तो चलिएगा, मैंने मतलब नॉर्मली ना ही ज़्यादा बड़ा रखा है इसका पीस, ना ही ज़्यादा छोटा। तो चलिएगा, पनीर डालकर भी हम इसको अच्छी तरीके से पका लेंगे। आप चाहें तो पनीर को फ्राई भी कर सकते हैं, पर ज़्यादातर होटलों में पनीर फ्राई नहीं करा जाता, डायरेक्टली ऐसी कच्चा ही डाला जाता है। तो मैंने भी इसी तरीके से इसके अंदर डाल दिया है, पनीर को कच्चा ही डाला है। आप चाहें तो इसको थोड़ा सा तवे पे भून लें, थोड़ा सा घी या तेल डाल के। तो चलिए अगर लिड ढक के तीन से चार मिनट के लिए हम इसको और पका लेंगे। तो देखिएगा कितनी ज़्यादा अच्छी तरीके से उबल रहा है palak paneer. और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है और बच्चों के लिए तो बहुत ज़्यादा पौष्टिक होता है ये, तो आपको बच्चों को ज़रूर खिलाना चाहिए बनाकर। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर से ज़रूर कर देना। और चैनल पर अगर नए आए हो तो प्लीज़ से प्लीज़ सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। तो देखिएगा, मैंने गैस को जो है ऑफ़ कर दिया है क्योंकि palak paneer अच्छी तरीके से बन के तैयार हो चुका है। तो देखिएगा, ना ही मैंने इसको ज़्यादा गाढ़ा रखा है और ना ही ज़्यादा पतला रखा है। तो कितना ही ज़्यादा अच्छा जो है palak paneer हमारा बनकर तैयार हुआ है। जितना ही देखने में खूबसूरत है उससे ज़्यादा ये खाने में टेस्टी है। आप इसको पनीर, आप इसको रोटी के साथ, नान के साथ या फिर चावल के साथ किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो ये मैंने पाँच से छः चम्मच जो है अमूल क्रीम ली है। आप चाहें तो दूध के ऊपर की जो मलाई आती है ना, उसको भी फेंट के इसके ऊपर डाल सकते हैं। तो मैंने इसकी खूबसूरती बढ़ाने के लिए और थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने इसके अंदर की क्रीम का यूज़ किया है। आप चाहें तो इसको स्किप करके इसमें जो दूध के ऊपर की मलाई होती है तीन से चार चम्मच, आप उसको फेंटें। मतलब इतना फेंटना है कि उसकी क्रीम ही बने, मक्खन ना निकले। तो इस तरीके से आप वो भी उसका भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास अमूल क्रीम रखी थी तो मैंने अमूल क्रीम का यूज़ कर लिया। तो देखिएगा कितना ही ज़्यादा टेस्टी, एकदम देखने में तो सुंदर है ही और खाने में तो उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। तो हमारा palak paneer जो है बनकर तैयार हो चुका है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना और सब्सक्राइब किए तो बिना तो बिल्कुल ही मत जाना। अब आपसे हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए bye bye and take care.